Hello dear student, welcome to SWAMI VIVEKANANDA TECHNO TUTORIAL. Myself Dr. Rahul Kumar. और आज जो हम लोग पढ़ने जा रहे हैं class 10th physics ELECTRICITY chapter की last topic, that is heating effect of electric current. So इससे पहले डियर स्टूडेंट, यदि आप लोग मेरे पिछले वीडियो को नहीं देखे होंगे ELECTRICITY की, तो जाइए मेरे चैनल पे सब्सक्राइब कीजिए, लाइक भी कर सकते हैं। और आज जो हम लोग पढ़ने वाले हैं वो है heating effect of electric current. So ये देखो टॉपिक जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है इस चैप्टर की, heating effect of electric current, है ना। So heating effect of electric current actually हम लोग डेली लाइफ में देखते हैं बच्चों, घर में भी देखते हैं। जैसे कि बात करते हैं रूम हीटर का, वाटर हीटर का। घर में जो पहले जो हम लोग हीटर यूज करते थे खाना बनाने के लिए, और रूम हीटर आयरन जो हम लोग करते हैं, आयरन जो हम लोग जो कपड़े प्रेस करने के लिए। सो एक्चुअली ये क्या है, हम लोग सिंपली क्या कर रहे हैं, स्विच ऑन करते हैं, ELECTRICITY फ्लो कर रही है और उससे हम लोग का हीट एनर्जी रिलीज हो रहा है। सो, आज सारे टॉपिक इससे रिलेटेड जितने भी है सारे चीज़ क्लियर हो जाएगी। इसके साथ साथ जैसे आप लोग कोई भी इक्विपमेंट घर में देखते हैं, बल्ब देखते हैं, इतने वाट की है, इतने वोल्ट की है, इतने करंट एम्पियर रेटिंग देखते हैं। सो इलेक्ट्रिकल अप्लायंस की रेटिंग के बारे में इस वीडियो में, इस लेक्चर में सारे क्लियर हो जाएगी वन बाय वन करके। So heating effect of electric current को मैं अभी क्लियर कर रहा हूँ। सो आप जो है कि आराम से बैठिए, आराम से पढ़िए और अभी जो है सारे वीडियो को वन बाय वन करके देखना होगा, तब जाके सारे टर्म्स क्लियर होगी, करंट क्या है, वोल्टेज क्या है, पोटेंशियल डिफरेंस, रेजिस्टेंस से लेके। So okay, heating effect of electric current. So जब हम लोग कोई ELECTRICITY फ्लो करने लगता है, जैसे सपोज that ये कंडक्टर है मेरे पास, है ना, ये कंडक्टर है। सो मैंने बताया था यदि कंडक्टर में, कंडक्टर में क्या होता है, इजी फ्लो ऑफ करंट, यदि रेजिस्टेंस कम होती है कंडक्टर में, लेकिन यदि रेजिस्टेंस यदि बढ़ जाए, मीन्स रेजिस्टिविटी कोई भी कंडक्टर का बढ़ जाए, रेजिस्टिविटी, सो क्या होगा, जब हम लोगों का करंट फ्लो करने लगेगा, रेजिस्टेंस बढ़ने लगता है। सो रेजिस्टेंस क्या करती है, करंट को अपोज करने लगता है, करंट को फ्लो को अपोज करने लगता है। So heating effect of electric current में भी यही कॉन्सेप्ट है। हम लोग जब बात करते हैं कोई भी हीटिंग इफेक्ट मतलब कोई भी हीटर, सो वो जो मटेरियल यूज करते हैं वो हाई रेजिस्टिविटी मटेरियल्स यूज करते हैं। जैसे नाइक्रोम, हम लोग जो घर में हीटर यूज करते हैं वो नाइक्रोम्स का होता है, मैंगनीज होता है, कॉन्स्टेंटाइन होता है। सो ये सब मटेरियल्स का क्या है property, high resistivity and high melting point. जो करंट जब हाई रेजिस्टेंस जब ऑफर करती है, सो करंट को पास करने के लिए उस रेजिस्टेंस को ओवरकम करना होगा। सो उस ओवरकम को कम करने के लिए एक्चुअली वर्क डन करना पड़ता है। So that work done to overcome this resistance is release in the form of heat energy.
So electric current को जो फ्लो को अपोज कर रहा है, जो रेजिस्टेंस, और उस रेजिस्टेंस को जो वर्क करना पड़ेगा अपोज करने के लिए, ओवरकम करने के लिए, उसको कम करने के लिए, सो वो एनर्जी जो जिस फॉर्म में रिलीज होगी वही है हीट के फॉर्म में, और उसी को हम लोग heating effect of electric current कहते हैं। डेली लाइफ में मैंने बताया कि रूम हीटर से लेके वाटर हीटर से लेके जो हम लोग टोस्टर बात करते हैं, वो सारे heating effect of electric current पे प्रिंसिपल पे वर्क करती है। So heating effect of electric current को हम लोग मैथमेटिकली भी समझेंगे, क्योंकि हम लोग ओम्स लॉ से लेके, अ, पोटेंशियल डिफरेंस से लेके करंट रेजिस्टेंस सारे चीज़ जान चुके हैं। So heating effect of electric current के लिए सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि suppose that, suppose that if Q amount, ध्यान से लिखोगे, if Q amount of charge, ठीक है, ये विजुअल है proper, if Q amount of charge, simple है, flow through a potential difference, flow through, flow through a potential difference, a potential difference, potential difference of suppose V, actually potential difference को हम लोग V से ही नोट करते हैं, of V, then work done, then <clears throat> work done is, यदि बेसिक डेफिनेशन मेरे लास्ट लेक्चर्स को आप लोग इन्हें अच्छे से देखे होंगे तो अभी आप लोगों को ये क्लियर है कि V is equal to क्या होती है, वर्क बाय चार्ज। सो हम लोग एक जानते हैं ये फॉर्मूला, we know that, हम लोग सिंपली जानते हैं कि V is equal to जो होती है वह है W by Q, और यहीं से हम लोगों का जो वर्क का फॉर्मूला निकलता है इन टर्म ऑफ पोटेंशियल, और वो जो चार्ज है वो होती है W is equal to V into Q। So यहाँ पर हर एक टर्म क्लियर है। W हम लोग वर्क के लिए ले रहे हैं, V जो है वो पोटेंशियल, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल है, और Q जो है वो है इलेक्ट्रिक चार्ज। तो देख सकते हैं W is equal to V into Q। Okay, clear होगा ये आप लोगों को, सारा मैं वन बाय वन करके पढ़ा भी चुका हूँ। सो देख रहे हैं W is equal to V into Q। So now we know that, we know that यदि आप लोगों को करंट के बारे में पता होगा, करंट का डेफिनेशन, सो मैंने बताया था कि I that is current के लिए होती है, that is rate of flow of charge. क्या होता है, rate of flow of charge. So यहां से हम लोग Q is equal to निकाल सकते हैं I into T. Suppose इसको इक्वेशन नंबर हम लोग 2 मान लेते हैं। Okay, so Q is equal to I into T, I current, T, T, T हम लोग का टाइम है। Okay, now you know that also what Ohm's law, according to Ohm's law, ये भी लास्ट क्लासेस में हो चुका है। अकॉर्डिंग टू ओम्स लॉ, ठीक है। सो ओम्स लॉ ने क्या कहा था, V is equal to I R. कोई भी कंडक्टर में जब करंट फ्लो होने लगता है तो वह directly proportional to potential difference की होती है। वहीं से हम लोगों का ये फॉर्मूला आया है, V is equal to I into R. Okay, so ये question number third. Okay, now from equation 1, 2 and third हम लोग तीनों को ले लेते हैं। From equation 1, 2 and third. Okay, so देख रहे हैं हम लोगों को यहाँ पर Q, यहाँ पर V, दोनों वैल्यू आ चुकी है फ्रॉम इक्वेशन नंबर 2 और ये 3 से हम लोग इक्वेशन नंबर 1 में सब्स्टिट्यूट कर देते हैं। So W is equal to V is I R and Q is I T. So I R I T को हम लोग सिंप्लीफाई सिंपली लिख सकते हैं I square R into T. Question number 4. So W is equal to C here I square R T. W is equal to I square R T. Note down कर सकते हो इसको, स्क्रीनशॉट भी लास्ट में स्क्रीनशॉट ले लेना अभी इसको आराम से। So W is equal to I square R T. So what is here this work? This is work, this is work, but you know here this is the heating effect of electric current. So this work is converted or released in the form of heat energy. This is heat energy. So W is equal to I square R T को हम लोग लिख सकते हैं किस फॉर्म में कि this work is converted into, this work is converted, converted into what? Heat energy. किस फॉर्म में कन्वर्ट हो रही है ये एनर्जी? हीट फॉर्म में। हम लोग H से लिख सकते हैं इसको। सो यहाँ पर लिख सकते हैं H is equal to I square R T. H equal to, देख सकते हो dear students, H equal to I square R into T. So H equal to I square R T. यहाँ पर हम लोग हीट एनर्जी को देख सकते हैं कि हीट जो है वह डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या है, square of the current. H is directly proportional to resistance. H is directly proportional to what? Time. देख रहे हो, करंट जितनी ज़्यादा होगी हीट एनर्जी उतनी ज़्यादा, रेजिस्टेंस जितना ज़्यादा होगा हीट एनर्जी उतना ही ज़्यादा होगा, टाइम के साथ में जितना ज़्यादा टाइम होगा हीट एनर्जी उतना ही ज़्यादा होगा। सो ये जो हम लोग देख रहे हैं heating effect of electric current, इसको हम लोग कह सकते हैं this is also called Joule's heating effect. This is also called what? Joule's Joule's heating effect, Joule's heating effect. So ये heating effect of electric current है, इसका जो एप्लीकेशंस का बात करते हैं। सो एप्लीकेशन तो मैंने अभी अभी बता ही दिया आपको, जो हम लोग डेली लाइफ में घर में भी देखते हैं। यदि एप्लीकेशन में शॉर्ट फॉर्म में हम शॉर्ट में इसको लिख सकते हैं कि इसका एप्लीकेशंस है क्या हम लोगों का। सो एप्लीकेशन हम लोग डेली देख रहे हैं, बताया मैंने अभी कि simply electric heater, electric heater पे यूज करते हैं, ठीक ना। टोस्टर मशीन ब्रेड के लिए टोस्टर में ही यूज होता है। इलेक्ट्रिक आयरन में भी हम लोग देखते हैं, इलेक्ट्रिक आयरन, ठीक है। सो एटसेट्रा हम लोग डेली लाइफ में हम लोग देखते हैं घरेलू सामान जो यूज करते हैं। सो ELECTRICITY के कारण हम लोग को हम लोग हीट एनर्जी, एनर्जी रिलीज हो रहा है। तो देखो एक एक टर्म मैंने बताया हुआ कि V क्या है, W क्या है, चार्ज क्या है, करंट क्या है, ओम्स लॉ क्या है। सो इसीलिए मैं बार बार कह रहा हूँ कि आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके एक एक वीडियो को देखिए और आप लोग एक बेटर कॉन्सेप्ट मिलेगी। छोटा से छोटा कॉन्सेप्ट को भी मैंने एक्सप्लेन किया है। सो एप्लीकेशन हम लोग देख रहे हैं, एप्लीकेशंस में ये सारे एप्लीकेशंस हैं। तो जनरली जो हम लोग बात करते हैं, ठीक ना, जो जनरली जो बात करते हैं, जो ये अप्लायंसेस में हम लोग जो यूज करते हैं मटेरियल, वो बेसिकली होता है high resistivity and high melting point. जो हम लोग मटेरियल से यूज करते हैं, जैसे कि हम लोग बात करते हैं कि नाइक्रोम, नाइक्रोम हम लोग यूज करते हैं जनरली हीटर पे, नाइक्रोम यूज होता है। मैंगनीज यूज करते हैं, मैंगनीन यूज करते हैं। तो इस टाइप का जो मटेरियल है ना, इस टाइप का मटेरियल का प्रॉपर्टीज क्या होती है कि हाई रेजिस्टिविटी और हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है। क्या होता है ये सब प्रॉपर्टीज में high resistivity, high resistivity and high melting point, क्योंकि गलना भी तो नहीं चाहिए ना, ऐसा नहीं है कि अब ज़्यादा टेम्परेचर हुआ तो गल गया। तो इस टाइप का ही हम लोग मटेरियल को जनरली प्रीफर करते हैं, किसके लिए, जो हीटर हो या टोस्टर हो या इलेक्ट्रिक आयरन हो। सो देख सकते हैं ये heating effect of electric current का टॉपिक ही हम लोगों का क्लियर है। अब इसके बाद स्क्रीनशॉट ले सकते हो, इसको स्क्रीनशॉट ले लो इसको। सो ओके, अब heating effect of electric current को पढ़ने के बाद हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म्स में जाएंगे। इलेक्ट्रिक पावर क्या होती है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी क्या है, उसके एसआई यूनिट्स का बात करेंगे, यूनिट्स के बारे में हम लोग बात करेंगे, और जो हम लोग रेटिंग का बात करते हैं, हम लोग बल्ब का रेटिंग क्या है, जो हम लोग इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट या कोई भी इंस्ट्रूमेंट का जब हम लोग बात करते हैं, देखते हैं उसमें रेटिंग लिखा रहता है, इतना एम्पियर करंट है, इतना वोल्टेज है। तो सारे टॉपिक वन बाय वन करके मैं क्लियर कर रहा हूँ। स्क्रीनशॉट ले सकते हो, इसको ले लो स्क्रीनशॉट। मैं नेक्स्ट टॉपिक पे जा रहा हूँ अभी, ठीक है।
So electric power, okay, so power नाम से ही पता चल रहा है ना कि पावर। सो पावर पहले भी तुम लोग फिजिक्स में पढ़ चुके हो, rate of doing work. So यहाँ पर हम लोग बात करेंगे इलेक्ट्रिकल एनर्जी, इलेक्ट्रिकल पावर का बात करेंगे। जो कोई भी अप्लायंसेस, कोई भी इक्विपमेंट, बल्ब में भी देखते हो ओके ये टेन वाट की है, रूम हीटर में देखते हो ओके थाउजेंड वाट की है। सो ये जो वाट जो बात कर रहे हैं, ये जो पावर बात कर रहे हैं, तो एक्चुअली ये पावर है क्या, इस पावर को अभी हम लोग पूरा क्लियर करेंगे। So electric power, so rate at which energy is released, energy is used by an electrical appliances is called the electric power. So mathematically हम लोग इलेक्ट्रिक पावर को जो समझेंगे वह है electric power. Simply power is equal to, ये पढ़े होगे तुम लोग नाइन्थ क्लास में भी, work by time. Okay, power is equal to work by time. So यहाँ हम लोग पावर को बेसिकली पी से डिनोट करते हैं, वर्क के लिए तो पता ही है डब्ल्यू, टाइम के लिए टी। ओके, सो ये वर्क जो बात करेंगे हम लोग यहाँ पर सिंपल वर्क मतलब इलेक्ट्रिकल वर्क का बात करेंगे, जो अभी अभी हम लोगों ने heating effect of electric current में निकाला था, work is equal to I square R T, जो हीट के फॉर्म में जो हम लोग का वर्क आया है, और W is equal to I square R into T and divided by T, तो टी टी ये cancel out, so P is equal to I square into R. तो देख सकते हो ये पावर जो है करंट और रेजिस्टेंस के फॉर्म में है। यहाँ जो पावर का एक्सप्रेशन हम लोगों के पास आया है वो क्या है, in term of current and resistance. इसको हम लोग वोल्टेज और करंट के फॉर्म में भी निकाल सकते हैं। कैसे? According to Ohm's law. Ohm's law, so Ohm's law ने क्या कहा है, अभी अभी बताया मैंने, V is equal to क्या होती है, I R होती है ना, V is equal to I R. So यहाँ पर जो पावर है P, इसको simply I R into I लिख सकते हैं, I R into I, so I R का V हो गया, so V into I. So power का एक नया फॉर्मूला हम लोगों के पास आया है in term of voltage and current, P is equal to V I. अब पावर को हम लोग वोल्टेज और रेजिस्टेंस के फॉर्म में भी निकाल सकते हैं। कैसे? सिंपल, यहाँ से फिर V is equal to I R जो आई है, यहाँ से हम लोग I is equal to V by R लिख सकते हैं। ओके, सो यहाँ पर P is equal to I के जगह में V by R, सो निकल जाएगा V square by R. So power का देखो हम लोग जो एक्सप्रेशंस निकाले हैं, P is equal to I square R means current and resistance के टर्म्स में, P is equal to V into I voltage और करंट के फॉर्म में, P is equal to V square by R voltage और रेजिस्टेंस के टर्म में। सो ये इलेक्ट्रिक पावर का देख रहे हो, मैथमेटिकली भी सारे एक्सप्रेशंस मैंने वन बाय वन करके क्लियर कर दिया हूँ। अब पावर का जो ऐसा यूनिट होता है सबको पता होगा, वाट होता है, पावर जो स्केलर क्वांटिटी है, So what is the SI unit of power? So SI unit of power is, यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ SI unit of power details यहाँ पर बता रहा हूँ। SI unit of power is what? Simply W A double T, इसको W से नोट करते हैं। This is scalar quantity, it is a scalar quantity. मैंने बताया था स्केलर वेक्टर क्या होती है, सारी चीज scalar quantity. Okay, so it is a scalar quantity. So power क्या है? Work by time, simple. Power का तीन एक्सप्रेशन हम लोगों के पास है। हम लोग वन वाट को भी डिफाइन कर सकते हैं कि वन वाट का मतलब क्या होता है। हम लोग के पास फॉर्मूला क्या है? P is equal to V I, देख सकते हो। ये हम लोग in terms of P is equal to V I को भी डिफाइन कर सकते हैं। सो वन वाट क्या होगा? सिंपली वोल्टेज को यदि वन वोल्ट लेते हैं, करंट को यदि वन एम्पियर लेते हैं, सो एक वोल्ट सिंपल पोटेंशियल डिफरेंस बात करेंगे कि एक वाट पावर क्या होगा कि ये ड्रॉ करेगा, if a draw a current of one ampere when connected to a potential difference of one volt. तो सिंपल, सिंपल हम लोग डेफिनेशन ऑफ वाट का भी डेफिनेशन हम लोग क्लियर कर सकते हैं। Definition of, of watt, okay. So P is equal to V I. अब यहाँ पर V is equal to one volt ले लेते हैं, current is equal to one ampere ले लेते हैं। So one watt is what? One volt ampere. याद रख सकते हो इसको, one watt is equal to what? One volt ampere. Note down कर सकते हो वन बाय वन करके। सो हम लोग बोल सकते हैं कि वन वाट होगा, electric power is said to be one watt. Simply क्या बोल सकते हैं कि electric power, electric power is said to be, said to be what? Simple one watt. If क्या होगा ये, इफ सिंपली क्या हो रहा है, इट ड्रॉ, ये क्या ड्रॉ करेगा, एक ampere current. If it draw a current of one ampere, one ampere कब, when connected, connected to a potential difference of one volt. तो ये देख रहे हैं definition of power, definition of watt, सारे चीज क्लियर हो गया है। ये तो वाट जो होता है स्मॉल यूनिट होती है। यदि हम लोग बात करेंगे कोई बिगर यूनिट का तो वन किलो वाट, ये सब पता होगा। One kilo watt is equal to thousand watt, one megawatt is equal to ten का पावर सिक्स वाट।
तो ये छोटा छोटा यूनिट है, ये सबको क्लियर कर सकते हो, स्क्रीनशॉट ले लो। अभी हम लोग आते हैं इसके बाद नेक्स्ट जो है वह है commercial unit of electric energy. So electric energy तो हम लोग समझते हैं कि जूल होता है, लेकिन जो हम लोग बात करेंगे कि वन यूनिट, जैसे हम लोग बात करते हैं ना कि एनर्जी मीटर, हम लोग का जो बिल आती है कि हाँ ये इतना यूनिट हो गया, दो यूनिट हो गया, चार यूनिट है, तो आज हम लोग यूनिट का कॉन्सेप्ट को पढ़ेंगे कि एक यूनिट में एक्चुअल में कितना जूल ऑफ एनर्जी होता है। तो ठीक है, इसको नोट डाउन कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो। आते हैं हम लोग commercial unit of electric energy. So one by one करके सारे क्लियर है। तो सारे वीडियो को, जितने भी वीडियो अभी तक तुम लोग नहीं देखे हो, जितने सारे लेक्चर नहीं देखे हो, फटाफट फटाफट उसको देखना शुरू करो, क्योंकि सारे वन बाय वन करके एक भी स्किप मत करना वीडियो को, सारे क्लियर हो जाएगी। घर में बैठे ही सारे टॉपिक क्लियर होगा, एक अच्छे कॉन्सेप्ट मिलेगा तुम लोगों को, ठीक है। इस यूट्यूब चैनल के थ्रू से आराम से घर में बैठ कर पढ़ सकते हो। बस थोड़ा सा सिंसियर होना होगा, थोड़ा सा ऑनेस्ट बनना पड़ेगा कि नहीं कि हम लोग को पढ़ाई करना है। अभी घर में बैठ कर के भी हम लोग अच्छे फैकल्टी से, अच्छे टीचर से हम लोग कर पढ़ाई कर सकते हैं, ठीक ना। So okay, so commercial unit of electric energy, commercial unit, commercial unit of electric energy, commercial unit of electric energy, ठीक है। ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है। So commercial unit of electrical energy जो होता है वो सबको देखो बता रहा हूं मैं, board of trade unit, board of trade unit, simple B O T U बोलते हैं इसको हम लोग, B O T U, board of trade unit. ये क्या होता है board of trade unit? So हम लोग डिफाइन कर सकते हैं कि simple one boat is equal to one kilowatt hour. हम लोग इसे एनर्जी का कमर्शियल यूनिट भी बोलते हैं ना कि एक kilowatt hour, kilowatt hour, kilowatt hour. So एक boat is equal to one kilowatt hour होता है, one boat is equal to one kilowatt hour. और एक किलोवाट आवर को हम लोग और एक डेफिनेशन है, one unit is equal to one K W H, है ना। अब इस के डब्ल्यू एच को हम लोग जूल में भी कन्वर्ट कर सकते हैं कि एक किलोवाट एनर्जी ये कितने जूल के बराबर है। ओके, सो देखो बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट मैं बता देता हूँ इसमें कैसे करके कन्वर्ट करेंगे। सो किलोवाट आवर, किलो को, किलो के बारे में तो सबको पता है कि किलो मतलब वन थाउजेंड होती है, और एक घंटा में कितने सेकंड होती है तो थर्टी सिक्स हंड्रेड होता है। सो वन किलोवाट मीन्स एक हज़ार, सिंपली वाट बोल देते हैं यहाँ पर। आवर का मतलब थर्टी सिक्स हंड्रेड सेकंड का बात करते हैं, ठीक है। सो वन टू थ्री ये वन फाइव, तो थ्री पॉइंट सिक्स इंटू टेन का पावर सिक्स, देखते हो वाट सेकेंड। और वाट सेकेंड क्या है? वाट सेकेंड अभी पढ़ा है ना, P is equal to simple W by T. तो W अभी हम लोग पढ़ा है ना कि P is equal to क्या होता है formula, W by T. So W is equal to क्या लिखते हैं, P T. तो P का क्या होता है, वाट, और टाइम का क्या होता है, सेकेंड, और वाट का क्या, सॉरी वर्क का क्या होता है, जूल। तो एक जूल बराबर हम लोग क्या देख रहे हैं, एक वाट सेकेंड के बराबर। सो ये watt second is nothing simply joule. देख सकते हो मैं सारा चीज़ क्लियर कर रहा हूँ वन बाय वन करके, ऐसा नहीं है कि कुछ भी कंफ्यूजन रह जाएगा कि तुम लोग पढ़ रहे हो और बस कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन। सो एक kilowatt hour is equal to 3.6 into ten का power six joule of energy. Clear हो गया होगा। एक किलोवाट क्या है, 3.6 इंटू टेन का पावर सिक्स जूल ऑफ एनर्जी, और टेन का पावर सिक्स को मेगा भी बोलते हैं, इसीलिए हम लोग इसको ऐसा भी लिख सकते हैं कि 3.6 मेगा जूल। ठीक है। सो ये commercial unit of electric energy में देखते हैं, बोट होता है, एक बोट किलोवाट आवर के बराबर है। और देख रहे हो सिंपल सा कॉन्सेप्ट है ये सब, है ना। तो हम लोग जो बात करते हैं ना, अब देखो ध्यान से कि हम लोग ऐसे कोई बल्ब है, बल्ब में देखते हो ना कि ये 60 वाट का बल्ब है, 220 वोल्ट है, तो देखो हम लोग को 60 वाट मतलब पावर पता चल गया, और ये देखो वोल्टेज पता चल गया, है ना। तो पावर पता चल गया, वोल्टेज पता चल गया, तो करंट निकाल सकते हैं कि नहीं निकाल सकते हैं? आसानी से निकाल सकते हैं। कैसे? तो रेटिंग ऑफ इलेक्ट्रिक अप्लायंसेस, देखो मैं छोटा सा एक एग्जांपल दे रहा हूँ, ये सिंपल सा एक एग्जांपल दे रहा हूँ, rating of electric appliances, rating of electric appliances, है ना। तो जैसे हम लोग कोई बल्ब का बात करते हैं ना, जैसे कोई बल्ब ले लिए हम लोग, कोई एक वन बल्ब है हम लोगों का। सो एक बल्ब जैसे हम लोग देख, देखना हमेशा बल्ब में लिखा रहता है कि रेटिंग के बारे में, मान लेते हैं कि 60 वाट है लिखा हुआ और ये 220 वोल्ट है। तो तुम लोगों को देखो अब पता चलेगा, इससे सारा जानकारी हम लोग को रेटिंग पता चल रहा है। P is equal to V I formula होता है, P is equal to V I। तो ये वाट क्या दिया हुआ, ये वाट हम लोग का पावर दिया हुआ, ये पावर दिया हुआ, ये क्या दिया हुआ, ये वोल्टेज दिया हुआ है। जब ये पता है हम लोगों को तो सिंपल सा बात है कि हम लोग सारा चीज़ निकाल सकते हैं। कैसे? रेजिस्टेंस निकालना पड़ता है। तो तुमसे कोई पूछेगा बाबू इसका रेजिस्टेंस क्या होगा, तो रेजिस्टेंस क्या होगा, तो तुमको तुरंत वो फॉर्मूला पे आना होगा जो मैंने अभी अभी बताया कि P is equal to V square by R होता है। सर एक फॉर्मूला सिंपल वहां से हम लोग निकाल सकते हैं, V square by P कर देंगे, और वोल्टेज तो अभी 220 है, यहाँ पर 220 का होल स्क्वायर हो गया और ये पावर 60 हो गया। देखो इसको आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, तो ये तुम्हारा आएगा 806.67 ओम, 806.6 सिंपल ओम। तो देखो रेजिस्टेंस के बारे में पता चल रहा है, सो इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट, जो घर में भी जो इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट है, अभी तुम निकाल सकते हो अपने खुद से बल्ब, अच्छा इसमें रेजिस्टेंस कितना है, इसमें करंट कैपेसिटी कितना जाएगा, तुरंत तुम घर का बल्ब उठा करके चेक कर सकते हो कि इसमें भाई करंट कितना जा सकता है। सो करंट के लिए मैंने फॉर्मूला बताया ना, पी, देखो पावर का फॉर्मूला क्या होता है, नेक्स्ट फॉर्मूला वी आई होता है। सो आई यदि पता निकालना रहे तो क्या करोगे, पी बाई we होगा। So power, so power what is power here, 60 and voltage is what, 220। इसको सॉल्व करो, इसको सॉल्व करके आएगा 0.27 एम्पियर, 0.27 एम्पियर। सो देखो सिंपली हम लोग इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस जो है उसका रेटिंग भी हम लोग देखो पता कर सकते हैं। अभी हम लोग पावर का कॉन्सेप्ट से सिंपल गए हैं, देख रहे हैं कि एक फार्मूला से हम लोग कैसे निकाल रहे हैं। जो मैंने पावर का तीन फार्मूला बताया था, देखो तीनों से जब जैसा वैल्यू दिया रहे, वोल्टेज, रेजिस्टेंस, करंट जिस फॉर्म में दिया रहेगा, हम लोग इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं रेटिंग ऑफ इलेक्ट्रिकल अप्लायंस। उसमें रेजिस्टेंस कितना है हम लोग देख रहे हैं कि 0.27 एम्पियर। तो 0.27 एम्पियर का मतलब क्या समझते हो? इसका मतलब ये है कि उस बल्ब में 0.27 एम्पियर करंट कैपेसिटी है, उससे ज़्यादा यदि चल जाएगा तो वो बल्ब फ्यूज हो जाएगा, बल्ब जो है वो तुम्हारा खराब हो जाएगी। सो डियर स्टूडेंट, हम लोग समझ सकते हैं आज जो है एकदम इजी से हम लोग इजी वे में सारे चीज़ को समझ, स्क्रीनशॉट ले सकते हो, इसको स्क्रीनशॉट ले लो इसको, ओके। सो देखो आज जो है heating effect of electric current, हमको लगता है कि सबको आराम से समझ में आ गया होगा। घर में बैठे के बाद राहुल सर ने आज तो heating effect of electric current पूरा एकदम दिमाग में क्लियर हो गया। सो देखते हैं घर का हीटर देखो या बल्ब जो बात करते जो अभी का एलईडी का मत बात करो, इसमें बहुत कम हीट निकलता है। तो पहले का बल्ब देखते तो कितना गर्म हो जाता था रूम एकदम। सो हर चीज़ अब जैसे बात करते हैं हीटिंग इफेक्ट में तो समझ में अब आ रहा होगा कि अच्छा हीटिंग इफेक्ट कैसे हो रहा, करंट जा रहा है भाई, करंट को कोई रोक रहा है। अब जो कोई रोकेगा तो क्या होगा, कॉलिजन होगा, टकराएगा, टकराएगा आपस में, क्योंकि उसमें भी तो एटम्स है ना, कोई भी चीज़ तो एटम्स है ना, उसमें अब रेजिस्टेंस ज़्यादा हो रहा है, तो इधर से इलेक्ट्रॉन जा रहा है तो उसमें टकराव हो रहा है तो कोलिजन होगा। मतलब जो एनर्जी, जो एनर्जी तुम्हें वर्क करना पड़ेगा ना उसमें, उसको हटाने के लिए रास्ते से, सो वो वर्क हीट के फॉर्म में निकल रहा है। So heating effect of electric current formula या हम लोग का H equal to I square R T, जिसको जूल्स हीटिंग इफेक्ट भी करंट भी बोलते हैं। और इलेक्ट्रिक पावर क्या है, पावर का छोटा छोटा हमने फॉर्मूला भी बता दिया, इलेक्ट्रिकल एनर्जी का यूनिट भी बता दिया। तो ठीक है, आज का वीडियो यहीं तक रखते हैं। तो 10th class के सारे ELECTRICITY का मैंने एक एक वीडियो यहाँ पर सारे चीज लेक्चर को मैंने अच्छे से रिप्रेजेंट कर दिया हूँ। सो डियर स्टूडेंट, चैनल को फटाफट सब्सक्राइब करो। यदि अभी तक सोच रहे हो कि सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, तो मिस कर रहे हो क्योंकि टाइम पास हो रही है। अब सारे क्लासेस पूरे अप टू डेट चलेगी, तो जल्दी से जल्दी इसको सब्सक्राइब करना है और जो है कि नोट्स बनाना है प्रॉपर।
प्रॉपर नोट्स बनाना है, एक एक वीडियो को देखो जो अभी तक नहीं देखो, सारे नोट्स बनाओ, देखना करंट ELECTRICITY का एक परफेक्ट नोट्स अभी बन जाएगी। सो ये लास्ट टॉपिक था हम लोगों का। अभी मैं मिक्स्ड प्रॉब्लम आप लोगों को कराऊंगा, जो नेक्स्ट क्लास होगी, जो मिक्स्ड प्रॉब्लम बहुत सारे ELECTRICITY का साथ में सारे जितने भी अभी तक पढ़ चुके हैं कॉन्सेप्ट, उससे रिलेटेड सारे क्वेश्चंस में मैं कराऊंगा वन बाय वन। सो ठीक है, गुड बाय, अच्छे से रहिए, पढ़ाई कीजिए।